विंग कमांडर अभिनन्दन 27 फरवरी 2019 को वायू सेना स्टेशन श्रीनगर में ओपरेशनल रेडिनेस प्लैटफॉर्म पर तैनाथ थे सुबह 9 बच कर 55 मिनिट पर उननत हतियारों से लैस पाकिस्तानी वायू सेना के लड़ाकू वायू यानू को जिन में चौथी पीड़ी के उननत F-16 तथा JF-17 शामिल थे नियंत्रण रेखा की ओर बढ़ते हुए देखा गया लगबग 10 बजे आपको तुरंत शत्रू के वायू यानों को रोकने के लिए संदेश दिया गया आप व्यक्तिगत सुरक्षा की परवाह न करते हुए पूरी निर्भीकता के साथ आगे बढ़े असाधारन हवाई सूजभूज और शत्रू की रणनीती की जानकारी होने का प्रदर्शन करते हुए आपने अपने वायू यान वाहित एर इंटरसेप्ट रैडार से निम्न उचाई के वायू क्षेतर का निरिक्षन किया और पाया कि दुश्मन का वायू यान भारती लड़ाकू इंटरसेप्टर वायू यान पर घात लगाकर हमला करने के लिए निम भी रणनीती बनाई इससे शत्रू के वायू यान पूरी तरह से तितर बितर हो गए और वापस मुड़ गए आपने शत्रू के लड़ा को बंवर्शक वायू यानों का पीछा किया और मिसाइल से एक F-16 वायू यान को मार गिराया तथा भी इस घंगोर युद्ध में शत्रू की एक BVR मिसाइल आपके वायू यान से टकरा गई और आपको शत्रू की सीमा में उतरने के लिए बात दे होना पड़ा एक युद्ध बंदी के रूप में कैद होने के बावजूद आप पूरे सैयम, बहादुरी और गरिमा पून तरीके से शत्रों से पेश आए जब तक आपको एक मार्च 2019 को वापस सौपा गया तब तक आपने असाधारन दृड़ता बनाई रखी इस कारे से सभी सशत्र बनों का और खासतोर पर भारतिये वायू सेना का मनोबल बढ़ा इस प्रकार विंग कमांडर वर्तमान अभीनंदन ने अपनी व्यक्तिकत सुरक्षा की परवाह न करते हुए अपने करतव्वे के प्रती असाधारन समर्पन तथा शत्रों के सामने अ अजयाओ जत्यक्काल पर ओारतियस स्थानि करता बनी पर भारतियस सब्का और भीन यहाथ था उख्यारन अभीन अपने परता भालकर प्रका को भीनिए रख।ार्वे के तर्भीन में झालकर श्र Loris लॉवसτη questoएर आ्रतियम झालकर कर प्रत हुए ने प्रते हुए झीरिगत